गुड इवनिंग, नमस्कार, आप देख रहे हैं टॉप फाइव। चलिए खबरों को जानने के लिए हम पांच तैयार हैं आपको इस वक्त की 25 खबरों का पूरा अपडेट देने के लिए। शुरुआत करते हैं अहम और बड़ी खबर के साथ। तो इस वक्त की एक बड़ी खबर है, Bollywood superstar big B Amitabh Bachchan की एंजियोप्लास्टी हुई है। इक्यासी वर्ष के बिग बी को सुबह छह बजे मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में एडमिट किया गया था। खबरें कहती हैं कि बिग बी को सुबह भारी सिक्योरिटी के बीच में अस्पताल ले जाया गया और वहां उनकी एंजियोप्लास्टी हुई है। उनके हेल्थ बुलेटिन का इंतजार है।
लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान चुनाव आयोग शनिवार को दोपहर तीन बजे करेगा। इसके साथ ही कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का भी ऐलान किया जाएगा। ये विधानसभा चुनाव ओडिशा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश में होंगे। नवनियुक्त चुनाव आयुक्त ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू के साथ मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान करेंगे। चुनाव आयोग के सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसकी लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। लोकसभा चुनाव सात से आठ चरणों में हो सकते हैं।
राजनीतिक दलों को इलेक्टोरल बॉन्ड के रूप में मिले चंदे को चुनाव आयोग ने सार्वजनिक कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ये डेटा चुनाव आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किया गया है। इस डेटा के मुताबिक 1260 कंपनियों या व्यक्तियों ने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए चंदा दिया है। कुल बारह करोड़ रुपए के चंदे के रूप में पार्टियों ने दिया। इस डेटा के मुताबिक Future Gaming and Hotel Services सबसे बड़ी दानदाता कंपनी है, जिसके एक हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए का इलेक्टोरल बॉन्ड दान दिया। वहीं आठ सौ इक्यासी करोड़ के इलेक्टोरल बॉन्ड के साथ मेगा इंडस्ट्रीज दूसरे नंबर पर है। Quick supply chain, Vedanta, Haldia energy, Bharti group भी टॉप टेन दानदाता में शामिल है। इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए सबसे ज्यादा छह हजार साठ करोड़ रुपए बीजेपी को मिला है, जबकि दूसरे नंबर पर तृणमूल कांग्रेस है, जिसे एक हजार छह सौ नौ करोड़ रुपए मिला है।
वहीं सुप्रीम कोर्ट में इलेक्टोरल बॉन्ड पर फिर सुनवाई हुई। इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर एसबीआई ने फिर नोटिस जारी किया। कोर्ट ने कहा कि एसबीआई ने बॉन्ड नंबरों का खुलासा क्यों नहीं किया, सील कवर में रखा डेटा ईसी को दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई से सोमवार तक जवाब मांगा है और इस मामले पर अगली सुनवाई 18 मार्च को होगी।
इधर Raipur में इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर सियासत तेज हो गई है। कांग्रेस के नेता हैं, नाम चंदन यादव है, इन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। चंदन यादव ने बीजेपी पर संगीन आरोप लगाए हैं। उन्होंने लिखा है, सरकार ने सीरम से चंदा के बदले वैक्सीन ली थी और सीरम ने बीजेपी को करोड़ों रुपए दिए। चंदन यादव के बयान पर बीजेपी ने पलटवार भी किया है। कभी वैज्ञानिक तो कभी सेना, सब पर सवाल उठाते हैं ये लोग।
कोविड वैक्सीन बनाने वाली कंपनी जिसने करोड़ों लोगों की जान हिंदुस्तान में बचाई, विश्व में करोड़ों लोगों की जान बचाई, कभी ये वैज्ञानिकों पर सवाल उठाते हैं तो कभी सेना के शौर्य पर सवाल उठाते हैं, उनका भी सबूत मानते हैं सेना के शौर्य का। तो कांग्रेसियों की मानसिकता यही है।
तो चुनावी दौर में कई सारी बातों पर इस वक्त बहस जारी है और इन्हीं में से Chhattisgarh में इस वक्त पोस्टर पॉलिटिक्स चर्चा में। बीजेपी एक एक कार्टून जारी करके रोजाना कांग्रेस के एक लोकसभा प्रत्याशी के खिलाफ पोस्टर जारी करके कटाक्ष कर रही है। आज पांचवां पोस्टर जारी हुआ जिसमें महासमुंद लोकसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार, पूर्व मंत्री और वरिष्ठ नेता ताम्रध्वज साहू का पोस्टर जारी किया। कहा कि जो भुवनेश्वर साहू के ना हुए वो आपके क्या होंगे। गुरुवार को Raipur लोकसभा क्षेत्र के कांग्रेस प्रत्याशी विकास उपाध्याय पर चौथा पोस्टर आया था जिसमें लिखा था, Raipur वासी सावधान, इस विकास के साथ विनाश आता है। बीजेपी की कार्टून पॉलिटिक्स 11 तारीख को शुरू हुई राजनांदगांव हाई प्रोफाइल सीट से। पहले पोस्टर में प्रत्याशी पूर्व सीएम भूपेश बघेल को जिहादी गिरोह का झंडा लिए दिखाया, साथ में एजाज ढेबर, नवाज खान दर्शाए। बीजेपी ने कैप्शन लिखा, राजनांदगांव या जिहाद गांव, चुनाव आपका है। दूसरा पोस्टर मंगलवार 12 तारीख को जारी हुआ। कार्टून पोस्टर के जरिए जांजगीर से लोकसभा प्रत्याशी डॉक्टर शिव डहरिया पर निशाना साधा, लिखा, जनता सावधान रहे, पूर्व कब्जाबाज मंत्री की नजर आपकी जमीन पर है। बुधवार को कोरबा से मौजूदा सांसद और कांग्रेस प्रत्याशी ज्योत्सना महंत पर वार किया। इस पर कैप्शन दिया, इस बार निष्क्रिय नहीं सक्रिय सांसद चुने।
मोहन सरकार ने सरकारी कर्मचारियों को एक बड़ी सौगात दी। सरकारी कर्मचारियों का महँगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ा दिया गया, बयालीस प्रतिशत से बढ़ाकर चालीस प्रतिशत डीए कर दिया गया।
अधिकारी कर्मचारियों के लिए वर्तमान जो महँगाई भत्ते की दर बयालीस है उसको छियालीस प्रतिशत करने के हमने निर्णय किया है और ये सातवें वेतनमान के अंतर्गत एक जुलाई 2023 से इसको Madhya Pradesh में लागू करेंगे। हमने अपने स्रोत से ये सुविधा देने का प्रयास किया है। उम्मीद करेंगे आने वाले समय में इसमें और वृद्धि करें।
इधर चुनाव से पहले Madhya Pradesh कांग्रेस को एक और झटका लगा है। कई कांग्रेस नेता बीजेपी में शामिल हो गए हैं। पंकज संघवी, अंतर सिंह दरबार ने बीजेपी की सदस्यता ली। धानौद नगर पालिका अध्यक्ष बीजेपी में शामिल हुए। सीएम डॉक्टर मोहन यादव, वीडी शर्मा ने सदस्यता दिलाई। कैलाश विजयवर्गीय, नरोत्तम मिश्रा भी मौजूद रहे।
कांग्रेस की दूसरी लिस्ट को लेकर जीतू पटवारी का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि 18 मार्च को प्रत्याशियों का ऐलान होगा।
प्रत्याशी आपके रुके हुए कब तक आ जाएंगे? क्योंकि बीजेपी की तरफ।
18 तारीख के दिन शाम तक 100 प्रतिशत कांग्रेस पार्टी के सारे प्रत्याशी घोषित हो जाए।
अच्छा, कल चुनाव की तारीखों का ऐलान हो जाएगा, यानी आपके इलाके में चुनाव कब है आपके राज्य में पता चल जाएगा। Madhya Pradesh में आचार संहिता लगने से पहले बड़ी प्रशासनिक सर्जरी हो गई है। इकतालीस आईएएस ऑफिसर और सैंतालीस आईपीएस ऑफिसर के तबादले हो गए। इसमें से कई ऐसे हैं जो अपने जिलों में कप्तान थे, जैसे कि अमित सांगी का ट्रांसफर हो गया, उनकी जगह पर अगम जैन आ गए। ऐसी एक लंबी चौड़ी लिस्ट है। मनोज कुमार राय खंडवा के एसपी बनाए गए, अभिषेक आनंद ये श्योपुर के पुलिस अधीक्षक बनाए गए।
तो देश भर में लोकसभा चुनाव की तैयारी जोर शोर से की जा रही है और इसी कड़ी में Raipur के सर्किट हाउस में निर्वाचन आयोग ने Chhattisgarh के सभी जिलों के एसपी और एसपी समेत वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों की बैठक ली। बैठक में चुनाव आयोग ने अधिकारियों को कई विषयों पर चर्चा की। वहीं पुलिस अधिकारियों को मतदान केंद्र और नक्सल क्षेत्रों में सुरक्षा व्यवस्था समेत प्रत्याशियों की सुरक्षा को लेकर निर्देश जारी किए गए। वहीं कल दोपहर तीन बजे लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान किया जाएगा।
भोपाल में नशे में धुत युवकों ने एम्स में जमकर हंगामा किया। गार्ड से पहले मारपीट की और आरोपियों ने गार्ड पर ऑटो भी चढ़ा दिया। इलाज करने को लेकर यह सारा झगड़ा शुरू हुआ था, जो बाद में मारपीट तक जा पहुंचा।
और इधर रीवा में एक पुलिसकर्मी का वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। डायल हंड्रेड वाहन के अंदर ड्राइवर और ऑन ड्यूटी पुलिसकर्मी खर्राटे मारते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो जिले के बैकुंठपुर थाना क्षेत्र के हरदी मोड़ बीट का बताया जा रहा है। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस अधीक्षक ने इस मामले को गंभीरता से लिया और जांच के निर्देश दिए। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि जांच के बाद इस पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। पुलिसकर्मी का ऐसा वीडियो वायरल होने पर पुलिस की कार्य और उसकी गंभीरता पर सवाल जरूर उठ रहे हैं।
Raipur के माना इलाके में डकैती की सनसनीखेज वारदात सामने आई है। तीन बदमाशों ने आधी रात माना बस्ती में रहने वाले चंद्राकर परिवार को बंधक बनाकर डकैती की है। पीड़ित परिवार के मुताबिक बदमाश सोने चांदी के जेवर और कैश समेत 10 से 15 लाख का सामान लेकर भाग गए। शिकायत पर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है।
जेजेएमबी नक्सली संगठन के एरिया कमांडर टुनेस उरांव को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। टुनेस झारखंड और बलरामपुर जिले में दहशत का पर्याय बन चुका था। इस पर हत्या, लूट, आगजनी और डकैती के आरोप है। एसपी ने बताया कि गिरफ्तार नक्सली के पास से AK-47 समेत नक्सली वर्दी और हथियार मिले हैं। उसे पांच दिन के पुलिस रिमांड पर रखा गया है। पुलिस ने पूछताछ में बड़े खुलासे की संभावना जताई है।
अब आ जाते हैं सीधे भोपाल। भोपाल में इमाम को हटाने को लेकर विवाद हो गया और इस विवाद में फायरिंग तक हो गई। फायरिंग का वीडियो IBC24 के पास है, हम दिखा भी रहे हैं। दोनों पक्षों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। टीला जमालपुरा में देर रात हुआ है।
पन्ना में बस और ट्रक में जोरदार भिड़ंत हो गई। हादसे में 12 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। घायलों को अस्पताल में भर्ती किया गया। पन्ना से करतल ये बस जा रही थी। अजयगढ़ थाना क्षेत्र के विश्रामगंज की ये पूरी घटना है।
सूरजपुर में IBC24 की खबर का असर दिखा। नकल कराते हुए एक टीचर का वीडियो हमने आपको दिखाया था। बाकायदा प्रैक्टिकल एग्जाम के दौरान 10वीं 12वीं के स्टूडेंट को कॉपी से नकल कराई जा रही थी। अब ये शिक्षक जो है फिलहाल ड्यूटी से हटा दिए गए हैं और सस्पेंड करने के लिए डीओ ने डीपीआई को पत्र लिखा है। बड़सरा स्कूल के शिक्षक का नकल कराते वीडियो हमने आप तक पहुंचाया था।
भिंड के रहने वाले वन विभाग के वनपाल पिछले एक महीने से लापता है। वन रक्षक सलीमुद्दीन खान मुरैना के नगला थाना क्षेत्र के साहसपुर चंबल घाट में पदस्थ हैं, जो रेत माफियाओं के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रहे थे। परिजनों का आरोप है कि रेत माफियाओं ने उनको अगवा कर लिया है। साथ ही परिजनों ने उनकी हत्या होने की भी आशंका जताई।
चुनावी सीजन में पेट्रोल डीजल के दाम दो रुपए कम करने से भले ही पेट्रोल और डीजल के दाम नीचे आ गए हों, लेकिन पेट्रोल डीजल की कीमतों में की गई दो रुपए की कटौती लोगों को रास नहीं आ रही है। जबलपुर में लोगों का कहना है कि पेट्रोल डीजल के दाम कम से कम आठ से दस रुपए तक कम होने चाहिए। दो रुपए कम होने से राहत बिल्कुल नहीं मिलेगी।
कम से कम बीस रुपये कम होना चाहिए महँगाई के हिसाब से। महँगाई बहुत बढ़ गई है। कम से कम बीस रुपये तो आदमी को राहत मिलेगी, गाड़ी घोड़ा चलाने वाले को संतुष्टि मिलेगी।
चुनाव आ रही है ना, इसलिए कम कर रही है, फिर बाद में बढ़ेगी वो तो। अच्छा। बढ़ने बढ़ना है वो तो। कोई राहत नहीं है। कोई राहत नहीं है। सबसे मेन तो पेट्रोल ही है।
पाँच रुपये बढ़ा के दो रुपये कम हो जाएगा तो उसमें फ़ायदा क्या है? घाटा ही है ना।
देखो और कितना कम होता है अभी।
दो रुपये में क्या होता है? पहले से आपने कमा के रख लिया और दो रुपये घटा दिया तो उसमें होता क्या है?
दो रुपये नहीं सर, दस रुपये कर देना था तो थोड़ा कुछ रहता। दो रुपये में तो कुछ फ़र्क समझ में नहीं आता।
और इस वक्त आपको बता दें एक अहम खबर, जबलपुर से मॉडिफाइड साइलेंसर के खिलाफ पुलिस मुहिम चला रही है। ऑटो पार्ट्स की तमाम दुकानों पर छापे मारकर पकड़ा जा रहा है। अमानक नंबर प्लेट्स और इसी तरह के कई फर्जीवाड़े, इन सबको लेकर के एक्शन मोड में पुलिस दिखाई पड़ रही। ये भी बता दें आपको अगली खबर, राहुल आप बताएं भोपाल से।
चलिए, बिल्कुल भोपाल से है पुनीत जी। भोपाल के बाग सिवनिया इलाके में एक टेंट हाउस है जहां पर गोदाम में आग लग गई। गोदाम में आग लगने की जानकारी लोगों ने तुरंत फायर ब्रिगेड को दी, जिसके कुछ ही देर बाद पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीम वहां पहुंच गई और आग बुझाने का प्रयास किया गया। बताया जा रहा है कि गोडाउन में आग तेजी से फैल गई और आग काफी देर तक आगे बढ़ती गई।
और इस वक्त आपको एक बड़ी खबर दे दें धमतरी से, बरकोहा के जंगल में भीषण आग लगी है। सागौन वृक्ष की रोपनी में आग लगी है। धीरे धीरे ये आग फैलती जा रही है। केरे गांव वन परिक्षेत्र में आग तेजी से फैल रही है। आग बुझाने के प्रयास भी जारी हैं। तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे। ये देखें आप, बरकोहा के जंगल हैं जहां सागौन के वृक्ष की रोपनी लगाई गई है, जिसमें भीषण आग लग गई है। ये आग फैलती जा रही है और गर्मी के दिन है, सीजन गर्मी का है, ऐसे में इस दावानल पर काबू पाने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं।
तो चलिए अब आपको सीधे चिली लिए चलते हैं। चिली के जंगल में भीषण आग फैल गई है। आग से अब तक जो हमारी जानकारी है 150 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। 100 से ज्यादा घर तबाह हो गए हैं पूरी तरीके से। हजारों लोगों को सुरक्षित जगह पर पहुंचाया गया है। आग जंगल से घनी आबादी में फैल गई है। हालांकि दमकल विभाग की टीम लगातार इसी कोशिश में है कि कैसे आग पर काबू पाया जा सके।
तो टॉप फाइव में फिलहाल बस इतना ही, लेकिन तमाम खबरों का अपडेट और बड़े विषयों पर डिबेट देखने को मिलेगी सिर्फ और सिर्फ IBC24 पर। देखते रहें IBC24। अभी के लिए हम सबको इजाजत दें, नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार।